Sushant Singh Rajput की आत्महत्या की बात सुनकर हर व्यक्ति के मन में एक क्वेश्चन मार्क आ गया है कि ऐसा क्या कारण था जिसके कारण इतने अच्छे स्टार ने अपनी जीवन को ख़त्म कर दिया, आत्महत्या कर ली। किसी को जानकारी भी नहीं हो पाई कि आखिर उसके मन में बात क्या थी। सबके मन में ये जो क्वेश्चन मार्क है कि सब कुछ तो था उसके बाद, फिर ऐसा क्या बात हुई, जरा से डिप्रेशन से कोई ऐसा कर लेता है क्या? एक्चुअली देखा जाए तो जब भी व्यक्ति आत्महत्या करता है, एज अ हिप्नो काउंसलर, उसके अलावा मैं mindtraining में भी काम करती हूँ, एनएलपी की प्रैक्टिस करती हूँ, जो कि न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्राम जो रहता है, इसमें एक्चुअली हमारी ब्रेन की जो फ्रिक्वेंसी रहती है, जो हमारे थॉट पैटर्न रहते हैं, किसी भी प्रकार के निगेटिव थॉट्स को या डिप्रेशन को या डर को हैंडल करने के लिए कुछ प्रोसेस रहती हैं या कुछ टेक्निक्स रहती हैं जिसको अगर हम करते रहते हैं तो इस एक्सट्रीम एंड तक व्यक्ति नहीं पहुंचता है। हालांकि पहले के समान नहीं है कि लोग डिप्रेशन को बड़ी बीमारी नहीं समझते हैं, बीमारी तो समझते हैं, पर अनफॉर्चुनेटली अक्सर वो दवाइयों तक ही रह जाता है। दवाइयाँ ले लेते हैं या थोड़ी बहुत काउंसलिंग कर लेते हैं, और अक्सर जो काउंसलर वही बोलता है जो उसके पेशेंट को रिलैक्स करता है पर टाइम बीइंग के लिए। हालांकि सुशांत जैसा स्टार हमारे बीच में नहीं है, film industry से वो बहुत बड़ी कमी छोड़ के चला गया है, परंतु आगे के लिए ये सोचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ऐसा क्या करें, ऐसा क्या प्रिकॉशंस करें आप अपने बच्चों के लिए कि इस प्रकार की घटना किसी पेरेंट्स को फिर नहीं देखनी पड़े, देखने या सुनने को भी हमें नहीं मिले इस प्रकार की घटनाएं। उसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि जो आपका माइंड है उसकी हेल्थ को बहुत अच्छी तरह से समझें। छोटा मोटा डिप्रेशन है तो उसका इलाज तो कराइए, परंतु अगर ज़्यादा डिप्रेशन है तो एनएलपी, mindtraining ऐसी कुछ थेरेपियां ज़रूर करें, ज़रूर अपने बच्चों को सिखाएं ताकि वो इस प्रकार के डिफ़िकल्ट टाइम को हैंडल कर पाएँ। क्योंकि यकीन मानिए, जब कभी भी व्यक्ति सुसाइड करता है, जब वो अपनी लाइफ को एंड कर देता है, उस समय जो लास्ट मोमेंट रहता है, उस समय उसको अपने जीवन के फ्रेम में कोई भी नहीं दिखता है, कोई भी नहीं दिखता है। उसे दिखता है तो सिर्फ अपना अंधेरा उस फ्रेम में और अपनी धुंधली सी तस्वीर जो वो देखना नहीं चाहता है। इसीलिए कई लोग कुछ समय तोड़-फोड़ करके अपने डिप्रेशन को सबसाइड कर देते हैं। अगर व्यक्ति इस प्रकार की कोई हरकत करता है तो उसे समझाना ज़रूरी है, परंतु उसको बिल्कुल से मत टोकिए, मत रोकिए, क्योंकि उससे उसका डिप्रेशन अगर निकल जाता है तो कई बार ऐसी दुर्घटनाएँ रुक सकती हैं। हालांकि ये सॉल्यूशन नहीं है, पर फिर भी आप लोगों के साथ इसलिए शेयर कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास रेगुलर ऐसे पेशेंट आते रहते हैं जो इस प्रकार की चीज़ें करते हैं और ये शेयर करते हैं कि उनके बहुत रिलैक्स हो जाता है और वो बड़ा कोई निगेटिव कदम नहीं उठाते हैं। तो इस प्रकार से भी कुछ चीज़ें आप कर सकते हैं जिससे कि आपका गुस्सा हट जाए, कुछ ऐसी चीज़ों को भी हैंडल करने के लिए आपको रास्ता मिले। तो जब वो निगेटिव अपने आप को उस फ्रेम में देखता है तो वो उसको कट कर देता है और अपने जीवन का अंत कर देता है। एनएलपी में ये देखा जाता है कि आपके माइंड में जो इस प्रकार के विचार आ रहे हैं उसे कैसे हटाया जाए। हालांकि इस समय जो लॉकडाउन था वो भी इसके लिए बहुत बड़ी आ, बोल सकते हैं कि बहुत बड़ा रीज़न बन गया कि वो किसी से पूरा डिस्कस नहीं कर पाया। सुशांत हो सकता था कि आगे वो कुछ लोगों से बात करता तो ये घटना टल सकती थी, परंतु कोरोना वायरस के समय जो लॉकडाउन चल रहा है, लगभग लोग अपने लाइफ में अलग-अलग तरीके से बिजी हो गए हैं, एक दूसरे से कम्युनिकेशन नहीं चल रहा है, नहीं मिल रहे हैं, जिसके कारण भी ये डिप्रेशन बढ़ता है। पर अगर हम इस बात को अच्छे से समझें कि हमें अगर कोई मेंटल टेंशन हो रही है तो उसको प्रॉपरली किसी अथेंटिक ट्रीटमेंट के द्वारा या अथेंटिक ये बोल सकते हैं टेक्निक्स के द्वारा टेक्निक के द्वारा ही हैंडल करें। पीछे कुछ समय पहले भी मैंने एक वीडियो अपलोड किया था इमोशनल फ्रीडम थेरेपी, जिसमें भी हमारे माइंड में जो बातें चलते रहती हैं वो हमारे माइंड को बिल्कुल सोचने समझने की शक्ति को ख़त्म कर देती है, ब्लैंक हो जाता है माइंड। उस स्थिति तक वो थेरेपी करते रहने से हमारा माइंड पहुंचता ही नहीं है, तो इस प्रकार के इतनी बड़े गलत डिसीजन नहीं लेता है। एंड में मैं बस यही कहूँगी कि सुशांत राजपूत की जो डेथ हुई है, जो सुसाइड से जो डेथ हुई है, उसका जो कुछ भी कारण हो उसकी जानकारी सबको होनी चाहिए। इसके ऊपर प्रॉपर इंक्वायरी होनी चाहिए, चाहे उसका रीज़न सिर्फ उसका डिप्रेशन है, पर वो डिप्रेशन इतना एक्सट्रीम क्यों गया, उसने कुछ लोगों के साथ क्या बातें शेयर करी, इसका एक्चुअल रीज़न क्या था, वो सब बातें सबकी जानकारी में आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप सब लोग मेरी इस बात से सहमत हैं तो आगे इस बात को आप कमेंट्स के द्वारा मुझे बताइए। आप इस पोस्ट को इसलिए नहीं लाइक करिए कि आपको मैं लाइक, शेयर और सब्सक्राइब चाहती हूँ इस वीडियो में, सिर्फ इसलिए कि लोगों तक ये बात पहुँचे और वो इस तकलीफ़ को प्रॉपरली समझ पाएँ, ताकि फिर कभी किसी पेरेंट्स को अपना बच्चा खोना नहीं पड़े। Thanks a lot.